अंत भला तो सब भला और Antim से नई शुरुआत की है aayush sharma ने। आयुष इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और Antim की Success का मजा ले रहे हैं। आयुष, बहुत बहुत स्वागत है आपका Zee News पर।
Thank you so much sir.
आपकी Success देख रहे हैं और फैंस इतना अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं आपको, कैसा फील कर रहे हैं आप?
जी, मैं सबका धन्यवाद करना चाहता हूँ। अ, बहुत खुशी हो रही है जिस तरीके से लोगों को Antim पसंद आई और अ, जो मेरा कैरेक्टर राहुल है वो बहुत पसंद आया, तो मैं बस उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ। जिस तरीके के रिएक्शंस आ रहे हैं, जिस तरीके के वो मैसेजेस भेज रहे हैं और जैसे वो लोग वो रील्स बना के वो बना के डाल रहे हैं, अ, बहुत अच्छा लगता है। मेरे साथ तो पहली बार हो रहा है, अ, तो बहुत अच्छा और स्पेशल फीलिंग होता है।
कभी आपने ये एक्सपेक्ट किया था? क्योंकि मैं अ, अभी इंस्टाग्राम सर्च कर रहा था और मैंने जैसे देखा इंस्टाग्राम पर आपने कुछ वीडियोस पोस्ट किए, मैं देख रहा था और उनमें मैं देख रहा हूँ फैंस पीछे से हूटिंग कर रहे हैं आपके लिए, इतना क्रेज दिख रहा है फैंस का। आपने ये एक्सपेक्ट किया था? क्योंकि लव यात्री के बाद सीधा अब Antim में आए हैं आप, तो ये एक्सपेक्ट किया था कि हाँ यार मुझे इतनी Success मिल जाएगी?
अ, नहीं, अ, मुझे मेरे लिए जो अ, मेरे को ये पता था कि ये फिल्म बहुत बड़ी फिल्म है, इसमें Salman Khan है, महेश सर डायरेक्ट कर रहे हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फिल्म है मेरे लिए। मगर कहीं ना कहीं मुझे लगा था कि इसमें बस मेरे काम को अगर नोटिस कर लिया तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। अ, वही मेरे लिए अच्छा है कि अगर लोग मेरा काम पसंद करें, बट इस टाइप का जो रिएक्शन आया वो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, तो मैं बहुत अ, खुश हूँ उससे।
अ, आयुष, Antim की कहानी मैं आपसे जानना चाहता हूँ, ये शुरुआत कैसे हुई? क्योंकि लव यात्री के बाद से सीधा अ, एक, एक, एक बैगेज था आपके ऊपर कि अब लव यात्री हो गई है और समहाउ समवेयर हमने देखा कि अ, भले ही फिल्म Box Office पर उतना अच्छा ना कर पाई हो, लेकिन लोगों ने आपको पसंद किया उस फिल्म से। तो ये लव यात्री के बाद, अ, Antim का डिसीजन आपने कैसे लिया कि मुझे Antim करना है?
अ, जी, मैंने जब, अ, you know, मेरे, मेरे लिए जब लव यात्री आई थी तो मुझे उसी टाइम से आइडिया था कि मुझे नेक्स्ट फिल्म में कुछ अलग करना है, मुझे कुछ अलग फिल्म देनी है, मुझे, अ, लवर बॉय में वो, अ, you know, ऐसा नहीं करना है कि सब लोग ये सोचे कि मैं वही रोमांटिक फिल्म्स करूँगा, रोमांटिक कॉमेडी फिल्म्स करूँगा। तो मुझे कहीं ना कहीं लगा था। वैसे ही उसी टाइम पे जब ये फिल्म मेरे को सलमान भाई ने बताई कि ऐसी फिल्म वो करने वाले हैं, अ, तो मुझ-, वो चाहते हैं मैं राहुलिया बनूँ, तो मुझे उस टाइम बहुत डर भी लगा था कि मैं कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि ये तो बहुत ही ज़्यादा पोल्स अपार्ट कैरेक्टर है मेरी पहली फिल्म से। बट I think वो चीज़ ज़रूरी है। अभी ऑडियंस को you know इतना कंटेंट उनको मिलता है, कुछ नया, कुछ नया देखते हैं तो वो एक्साइट होते हैं। I think आप रिपीट ज़्यादा नहीं कर सकते अपने आप को, अ, तो इसलिए ये चीज़ मैंने उठाई और मुझे एक कहानी बहुत खूबसूरत लगी, मुझे कैरेक्टर बहुत इंटरेस्टिंग लगा, मुझे कहीं ना कहीं लगा कि ये, अ, you know, एक ऐसी फिल्म है जो एक इम्पैक्ट तो छोड़ के जाएगी, you know. और जहाँ तक एक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ऐसा रोल जिसमें एक पूरा आर्क है, अ, ऐसा किरदार मुझे शायद से कभी वापस ना मिले। तो मैंने कहा अभी इसके लिए फिर, अ, रुके और दो साल तीन साल ट्रेन किया ताकि मैं लव यात्री से अपने आप को पूरा चेंज कर सकूँ और इस फिल्म में आ सकूँ।
अ, अब Antim इतनी बड़ी हिट हो चुकी है, क्रिटिकली फिल्म को इतना पसंद किया गया है और Box Office पर भी फिल्म इतना अच्छा कर रही है, क्या एक, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर आ गई है एज एन एक्टर कि अब लगता है कि यार हाँ अब फिल्म हिट हो गई है, ऑलरेडी लोग मुझे जानने लगे हैं उस लेवल पर, मैं हाँ मैं बोल सकता हूँ कि आ, ब-, ये बोल सकते हैं हम कि सुपरस्टार आ चुका है आने वाले टाइम का, तो अब एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लग रही है आपको कि मेरे ऊपर आ चुकी है?
हाँ, जी, मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि मेरी नेक्स्ट फिल्म में मैं लोगों को और काम अच्छा कर सकूँ। I think जहाँ तक, अ, Antim का सवाल है, अ, जब मुझे ये फिल्म स्टार्ट हुई थी तो लोग कई बार लोगों को लगता मैं शायद से you know ये रोल नहीं अच्छा कर पाऊँगा, बट अभी जब ये रिएक्शंस आए हैं तो कहीं ना कहीं ज़रूर फील होता है कि अब लोगों का इतना प्यार मिला है और कहीं लोगों का फीडबैक मिला है, तो मुझे ज़रूर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी फील होती है कि नेक्स्ट टाइम मैं लोगों को और अच्छी फिल्म लेके आ सकूँ और अच्छी तरह से एंटरटेन कर सकूँ, बट कहीं ना कहीं अपना को रिपीट ना करूँ। वो चीज़ कई बार क्या होता है जब आप सक्सेसफुल हो जाते हैं तो ये किसी चीज़ में आपको लोग पसंद करते हैं, आप कई बार रिपीट करते रहते हैं उसी चीज़ को बार बार। मैं चाहता हूँ कि मैं उस डब्बे में बंद ना हूँ और कुछ नया लेके आऊँ ताकि ऑडियंस उसको देखे और और पसंद करे।
ये राहुलिया इतना मुझे लगता है इतना इजी तो नहीं था आपके लिए। घर में दो मंचकिन्स हैं आपके यहाँ पर, आपके आयत है, आहिल है। राहुलिया को जब उन्होंने स्क्रीन पर I am sure देखा होगा ज़रूर, आहिल ने देखा होगा आपको बिल्कुल डिफरेंट अवतार में। आहिल का क्या रिएक्शन था? आयत तो I guess अभी बहुत छोटी हैं, तो स्पेशली आहिल का और अर्पिता का क्या रिएक्शन था?
आई थिंक आहिल का वो नॉटी बॉय बोलता है, you know जब कुछ विलन या कुछ देखता है तो बोलता है नॉटी बॉय, तो वो बड़ा सरप्राइज था कि पापा आप नॉटी बॉय क्यों उस फिल्म में। uh, बहुत डिफरेंट उसको uh, लगा you know कि मैं कैसे कैमरा पे मैं और मामू क्यों लड़ रहे हैं, तो उसके लिए बहुत चीज़ थी कि हम लोग एक फिल्म में हैं और लड़ क्यों रहे हैं। बट सबसे ज़्यादा खूबसूरत रिएक्शन मेरी वाइफ का था। uh, वो बहुत खुश थी, बहुत इमोशनल थी, क्योंकि आई थिंक जब फिल्म का क्लाइमैक्स हुआ तब तभी उनको रोना आया और वो जब भी फिल्म देखती है उनकी आंखों से आंसू गिर जाते हैं। uh, बहुत प्राउड फील करती हैं वो कि ये चीज़ हुई। So I am I think Arpita is very happy.
Ayush, आपके करियर ग्राफ की बात करूं तो आपने दो फिल्मों में काम किया है, पहली लवयात्री और दूसरी अभी अंतिम। पूरा 360 डिग्री में बोलूं आपने चेंज किया है खुद को। लवयात्री में एक लवर बॉय थे आप और अभी आप बिल्कुल एक रफ टफ लुक में आए हैं। ये कितना चैलेंजिंग था आपके लिए, कितना मुश्किल था इस फिल्म की तैयारी करना और इस फिल्म के दौरान आपने क्या क्या प्रिपरेशंस की थी?
जी, इसके लिए मुझे सब कुछ बदलना पड़ा। जो मैं रियल लाइफ में नहीं हूँ वो सब भी बदलना पड़ा, क्योंकि you know कहीं ना कहीं मुझे वेट पुट ऑन करना था। तीन साल वेट पुट ऑन करने के लिए काफ़ी ट्रेनिंग की, काफ़ी खाना खाया। उसके बाद मुझे अपनी आवाज़ पे काम करना था, आवाज़ डिफरेंट लगे, माइंडसेट पे, एक्शन पे काफ़ी ट्रेनिंग गई। मोर देन एनीथिंग, क्योंकि राहुलिया एक डार्क कैरेक्टर है, इसके लिए मुझे उस कैरेक्टर पे इम्बाइब करने के लिए काफ़ी चीज़ें मेंटली अपने आप को चेंज करना। सबसे मुश्किल चीज़ थी मेंटली अपने आप को इस कैरेक्टर में डालना। तो तीन साल लग गए ट्रेनिंग किए, तीन साल लग गए इसकी प्रिपरेशन के लिए। लुक, इसका लुक क्या होगा, एक टाइम पे मैंने अपने सिर पूरा बॉल्ड कर लिया था देखने के लिए कि शायद से वो लुक इस कैरेक्टर पे सूट करेगा कि नहीं करेगा, कैसे करेंगे। तो हम बहुत बहुत ट्रायल्स गए जब तक राहुलिया बना।
आयुष, हमने देखा है इंडस्ट्री में जब हम काम करते हैं तो अगर आपका किसी से ताल्लुक होता है, किसी पर्टिकुलर फैमिली से, तो आपके ऊपर लोग एलिगेशंस लगाने लगते हैं या फिर मैं ये कहूँ कि आपको प्रिविलेज्ड बोलने लगते हैं। आपने ऐसा बहुत फेस किया होगा क्योंकि आपने भी दो फिल्में की हैं, आपके Salman Khan की फैमिली से ताल्लुक है आपका, तो आपने ऐसा कुछ फेस किया या आप इससे इफेक्ट हुए थोड़ा बहुत?
जी, आई थिंक कहीं ना कहीं इस इंडस्ट्री में बहुत लोग आते हैं एक्टिंग करने के लिए और वो काफ़ी स्ट्रगल करते हैं इस चीज़ के लिए।
अगर कहीं लोग हमको प्रिविलेज बोलते हैं तो वो बात सही है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे पास एक एक्सेस है। आज मैं अपने आप को प्रिविलेज मानता हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं मेरे पास एक सुपरस्टार है जो मुझे गाइड करते हैं। बाकी एक्टर्स के पास ऐसा प्रिविलेज नहीं होता है। आ, मुझे एक प्लेटफॉर्म दिया उन्होंने जो बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म दिया, तो मैं पहले तो मैं उनको धन्यवाद करना चाहता हूँ। तो आई थिंक ये क्रिटिसिज्म जब आता है, आ, ये चीज़ सही है कि वो जो बहुत बोल रहे हैं वो सही बोल रहे हैं, और अगर ये क्रिटिसिज्म आ रहा है तो मुझे मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि अगर आप उस अगर आप कोई प्रिविलेज का टैग लगाया जाए तो आपको उसमें खरा उतरना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जब आपको कोई काम पसंद करता है तब वो आपको आपका काम पसंद करता है। कैमरा के सामने जब एक एक्टर आता है तो वो कैमरा और ऑडियंस, एक्टर और ऑडियंस के बीच की बात होती है। फिर आप किसके फैमिली से हो किसके फैमिली से नहीं हो वो मैटर नहीं करता। आ, अगर ऐसा होता तो मेरी पहली फिल्म ही बहुत बड़ी हिट हो जाती, बट ऑडियंस को ऑडियंस को एक्टर से और जो वो मूवी देख रहे हैं उससे ताल्लुक आता है। आ, आपको एक फैमिली आपको एक प्लेटफॉर्म दे सकती है, बट उस प्लेटफॉर्म का आप क्या कैसे फ़ायदा उठाते हैं वो आपके ऊपर होता है।
आयुष, हमने देखा था फिल्म की अनाउंसमेंट के बाद कुछ चीज़ें जो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हुई थी। आपने रिसेंटली एक इंटरव्यू में इस पर बात भी की थी कि ट्रोलिंग बहुत हुई, लोगों ने ट्रोल बहुत किया। ये सब चीज़ें जब आप देखते हैं, क्योंकि लोगों ने आपका काम अभी तक उस तरीके से नहीं देखा है, आपने महज अब दूसरी फिल्म अब आपकी आई है, तो आप क्या प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद लोग आपको पहले से जज ना करें, जो परसेप्शन लोग बनाकर बैठ जाते हैं, इससे आप थोड़ा बहुत इफेक्ट हो जाते हैं कभी-कभी?
जी, स्टार्टिंग में होता था, पहले बहुत अजीब लगता था कि अरे अभी मेरा काम आया भी नहीं है, अभी पहले जजमेंट्स फॉर्म हो गए, बगैर कहीं ना कहीं मुझे आज लगता है कि ये चीज़ें इरेलीवेंट हैं। जब आप आपको आपके पास अब काम मिलता है तो आपका एक ही काम है, वो अपने काम पे फोकस करिए। आई थिंक कभी कभी जब लोग आपको क्रिटिसाइज़ करते हैं वो फेयर चीज़ है, अगर आप पब्लिक डोमेन पे हैं तो आपके काम को अगर प्यार मिलता है तो आपके काम को क्रिटिसिज्म भी मिलेगा, और अगर मिलता है तो उसको पॉजिटिवली लिया जाए और उसमें और अपना आपको हार्ड वर्क करके सामने लाए। आ, मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि आप मुझे लाइक करें डिसलाइक करें वो चलेगा, अगर आप बिल्कुल इफेक्ट नहीं होते मुझसे तो वो चीज़ बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। You know कहीं ना कहीं जब मेरे को फिल्म के बिगनिंग में ट्रोल हुआ तो वो उससे मुझे और इंस्पायर किया हार्ड वर्क करने के लिए, क्योंकि मुझे ये चीज़ का भी पता चला कि शायद से लोग मुझसे एक्सपेक्ट मेरे से एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे हैं, और अगर मैं इसमें और हार्ड वर्क करूँगा शायद से मैं उनका दिल जीत सकूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं आ, आपका काम ही आपके लिए बात कर सकता है।
एक चीज़ और, जब फिल्म की अनाउंसमेंट हुई, अब ये अनाउंस हो गया कि अंतिम फिल्म आ रही है, उसमें आप होंगे, Salman Khan होंगे, कुछ तरफ से लोगों ने सवाल ये उठाए कि फिल्म में महज सलमान कैमियो करेंगे या फिर शायद प्रमोशन स्ट्रैटेजी के लिए सलमान अपने नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसे लोगों ने आरोप भी लगाए। अब तो खैर सलमान क्लियर भी कर चुके हैं, फिल्म भी सबके सामने आ चुकी है, इस पर आप क्या कहेंगे?
जी, आई थिंक वही बात है कि जैसे आप कई बार लोग फॉर्मुलेट कर लेते हैं चीज़ों को बिफोर द फिल्म रिलीज़. अभी जब लोगों ने फिल्म देखी, ये प्रॉपर सलमान भाई इसमें पूरी फिल्में हैं, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक हैं, and I think that is one thing कि हम लोग आई थिंक कहीं ना कहीं हमें भी अपनी मार्केटिंग पे ध्यान देना चाहिए था कि हम पहले उस चीज़ को पहले ही क्लियर कर देते। uh, ये फैक्ट है कि सलमान भाई पूरे एक इंपॉर्टेंट स्पाइन है अंतिम के, you know जब उन्होंने फिल्म की, वो इतने बड़े सुपरस्टार हैं, you know कहीं ना कहीं जब लोग ऐसा सोचते हैं कि वो एक मार्केटिंग स्ट्रैटेजी कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, उनकी एक, एक बहुत लॉयल फ़ैन फॉलोइंग है।
More than me I think उनके ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि अपने फैंस को वो निराश ना करें।
आयुष, अभी आपने एक Interview में ये भी बात की थी कि जैसे आपने अभी बात की प्रिविलेज को लेकर के, रिसेंटली अभी आप एक Interview में ये भी बोला था कि अगर मैं कार खरीदता हूँ, आयुष ने कार खरीदी तो लोगों को लगने लगता है कि सलमान ने गिफ्ट किया है। अगर मैंने कुछ अचीव किया या फिर ऑब्वियसली हेल्प मिलती है, आपके गाइड हैं वो मेंटर हैं, लेकिन लोगों को प्रूफ करना आपको ये मुश्किल लगता है कि मैं प्रूफ क्यों करूं, क्योंकि जब लोग आपके ऊपर ऐसे एलिगेशंस लगाने पड़ते हैं, लगाते हैं।
जी जी आई थिंक जब पहले पहले बहुत अफेक्ट होता था इन सब चीज़ों से कि अरे मैं मतलब मैं मैं गाड़ी you know कभी कभी जब लोग कहते थे कि अरे आपका घर भी Salman Khan ने दिया है, गाड़ी भी Salman Khan ने दी है, ये दिया है। मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मुझे उनके साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिल गया, उनसे सीखने से मौका मिल गया, उससे बड़ी चीज़ मेरे लिए कुछ नहीं है। You know ये ये जब परसेप्शन लोग फॉर्म करते हैं uh, कि ऐसा हो गया वैसा हो गया, बट द थिंग इज़ मैं अब अब मैं अपना को जस्टिफाई हर जगह तो नहीं कर सकता ना। अगर मैं सोशल मीडिया में प्रूव तो नहीं कर सकता हूँ कि देखिए मैंने ये किया, ये चीज़ मैंने खुद के पैसे से खरीदी है, ऐसा हुआ। आई थिंक uh, ये सब चीज़ें बहुत you know एक परसेप्शन कॉन्वर्सेशंस होती हैं जो ऐसी रैंडम में होती रहती हैं। uh, जब भी स्टार्टिंग में लोग ऐसा सोचते थे आपकी भाई आपकी गाड़ी भी Salman Khan ने दे दी, ये कर दिया, but end of the day मुझे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो Salman Khan से मिली है उनकी सीख। वो किसी भी गाड़ी, किसी भी घर, किसी भी बंगले से बड़ा ही है।
आयुष, राहुलिया बनने के लिए आपने कितनी मेहनत की? ये आई एम श्योर ये इतना इजी तो नहीं था बिल्कुल भी, क्योंकि मैंने देखा कि आप, आप फिजिकली ट्रेन हो रहे थे और ऊपर से कोविड की वजह से सब कुछ बंद था। आपके लिए तीन साल जो निकले हैं ये कितने मुश्किल भरे थे? आई एम श्योर आपने तैयारियां बहुत की Antim के लिए, ये कितना फिजिकली और मेंटली कितना मुश्किल था ये?
आई थिंक uh, सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट ये होता है कि पेशेंस पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं you know लोगों को लगने लग गया कि यार पहली पिक्चर की है, उसका तीन साल पिक्चर नहीं कर रहा है, पता नहीं काम नहीं मिल रहा है, uh, घर पे बैठा है। uh, तो आई थिंक वो जो तैयारी का टाइम था उस टाइम पे अपना को अब एक्सप्लेन करना और उस टाइम पे कि नहीं हमारे पास फिल्म है, हम काम कर रहे हैं उसके लिए, वो डिफिकल्ट था। और कहीं ना कहीं इम्पेशेंसी क्या होता है कि आपकी सेकंड फिल्म में आपको इतनी बड़ी फिल्म मिल रही है जहाँ पे Salman Khan है, महेश सर हैं, तो मुझे डर इस बात का था कि अगर मैं डिस्ट्रैक्ट होके कुछ और प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दूँ तो शायद से मैं इस फिल्म को फुल जस्टिस ना दे नहीं दे पाऊँगा और जो इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मेरे सामने है उसे मैं इनकैश नहीं कर पाऊँगा। सो आई थिंक इम्पेशेंसी, और कई बार लोग ऐसे you know आपके अंदर बोलते हैं कि अगर तीन साल से पिक्चर नहीं की लोग भूल जाएंगे, uh, ध्यान से निकल जाओगे, नज़र नज़र से नज़र में नहीं हो तो लोग भूल जाएंगे। uh, मैं खुश हूँ कि आज तीन साल के बाद जब पिक्चर आई, कोई नहीं भूला। आई थिंक uh, ये चीज़ अच्छी थी। आई थिंक मैं अपने आप को ऐसे ही कंटिन्यू करना चाहता हूँ कि जब मुझे कोई फिल्म में मेरिट दिखेगा या कोई फिल्म मेरे को एक्साइट करेगी तभी मैं फिल्म करूँगा। uh, जल्दबाजी में uh, कोई फिल्म करने का कोई फ़ायदा नहीं है।
इवन आपका ग्रैंड वेलकम हुआ है, ये जो मैं वेलकम बैक बोलूँगा, आपने बैंग ऑन तरीके से वापसी की है। सलमान से सजेशंस क्या मिलते हैं आपको? सलमान द ब्रदर अच्छे हैं या सलमान द एक्टर, कितना डिफरेंस है दोनों में?
Uh, Salman bhai as a brother is selfless. Salman bhai as an actor is very professional.
सिंपल डिफरेंस है। बट uh, मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो मेरे मुझे खुद के अपने छोटे भाई की तरह ट्रीट करते हैं। जितना प्यार उन्होंने मुझे दिया इस फैमिली में और पूरी फैमिली ने मुझे इतना welcome किया है, तो मैं uh, उनके साथ बहुत क्लोज महसूस करता हूँ। आई थिंक मुझे मैं एक सजेशन ही आज uh, मैं उनको ट्वेंटी थ्री की एज में मिला था, आज मैं थर्टी वन का हूँ। uh, इतने सालों में हर चीज़ में उन्होंने मुझे गाइड किया है, करेक्ट किया है, सिखाया है। तो मेरे लिए एक सजेशन निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है कि क्या सजेशन दिया। आई थिंक सबसे खूबसूरत चीज़ उन्होंने मुझे इस Antim में यही कही थी कि आप इस फिल्म जब करेंगे तो Salman Khan की तरह से मत करना, aayush sharma लोगों के सामने लाओ, और वो चीज़ आई थिंक सबसे इंपॉर्टेंट है।
आयुष, आप लवर बॉय बन चुके हैं, आप एक रफ टफ राहुलिया बनकर आ चुके हैं स्क्रीन पर। आगे आपने क्या सोचा हुआ है कि अब मैं अगली फिल्म जब करूं तो ऑडियंस के सामने कैसे खुद को प्रेजेंट करूं?
मैं फिर कुछ नया करना चाहता हूँ। मुझे मुझे अभी ना वो प्रेशर नहीं लेना है कि मुझे बार बार सेम चीज़ करनी है। मैं शायद से कॉमेडी भी करना चाहता हूँ, एक इंटेंस लव स्टोरी करना चाहता हूँ, फैमिली ड्रामा करना चाहता हूँ। अभी मैं सीख रहा हूँ, मैं भी अभी एक्टिंग सीख रहा हूँ। कभी कभी पिक्चरें हिट होंगी, कुछ पिक्चरें फ्लॉप हो जाएंगी, बट मुझे अभी अपने ऊपर प्रेशर नहीं लेना है। मुझे सिर्फ जो फिल्म मुझे एक्साइट करती हैं, वो जो बकेट लिस्ट होती है ना एक्टर की, मैंने ये ये फिल्म करनी थी, आई थिंक मैं वो सब ट्राई करना चाहता हूँ।
रिसेंटली आपने एक Interview में अपनी जर्नी का जिक्र किया था, आपने बोला था कि आप दीपिका और रणबीर की, ये शायद मैंने तो पहली बार सुना, मैंने नहीं सुना इससे पहले कभी भी, आप उस फिल्म में बैकग्राउंड डांसर थे या बैकग्राउंड में थे आप, ये क्या स्टोरी क्या है, ये आप एक बार प्लीज़ बताइए।
<laughs> जी, वो मेरे उस दिन की कहानी है जब मैं मैं एक्टर बनना चाहता था, तब मैं ऑडिशन देता था, एड ऑडिशंस, यू नो, मुझे टीवी में टीवी में टीवी शो में एक्टर बनना था। तो मुझे कभी मैंने कभी देखा नहीं था कि फिल्म की शूटिंग होती कैसे है। और कभी कभी जब आपके ऑडिशन सक्सेसफुल नहीं हो रहे थे तो मुझे ऐसा लग रहा था कि यार आ, मुझे एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे सेट पे काम करना चाहिए। बट उस टाइम एडी बनना भी बहुत मुश्किल होता है। तो उस टाइम ज़माने मुझे याद है मेरे एक दोस्त थे जो ये जवानी है दीवानी में असिस्टेंट थे, तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि अगर आप मुझे एक दिन के लिए अलाउ कर सकते हैं तो मैं प्लीज़ आके शूटिंग देखना चाहता हूँ कि शूटिंग होती कैसे। बट उन्होंने कहा कि अभी ऐसा अलाउड नहीं होता है क्योंकि you know अगर आप आउटसाइडर आप नहीं सेट पे आके देख सकते। बट एक दिन उन गाने की जब शूट हो रही थी महबूब स्टूडियो में, तो उन्होंने बताया कि यू नो काफ़ी सारे एक्स्ट्राज आ रहे हैं, तो आप उसमें आ सकते हो, देख सकते हो। तो मैंने वो एक्सक्यूज़ बना के मैं महबूब स्टूडियो में पहली बार गया था और पहली बार मैंने एक शूटिंग देखी थी ये जवानी है दीवानी की, जहाँ पे रणबीर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, दीपिका वहाँ परफॉर्म कर रही थी, गाना शूट हो रहा था दिल्ली वाली गर्लफ्रेंड। तो मेरे लिए बहुत एक्साइटिंग था यू नो वो उस दिन उस सेट पे खड़े होकर देखना कि कैसे कैमराज वर्क होते हैं, कैसे रीटेक्स होते हैं, कैसे डांस प्रैक्टिस किया जाता है, कैसे पूरा गाना बनता है। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। तो यू नो आई थिंक वो मेरे लिए स्पेशल चीज़ थी कि पहली बार मुझे महबूब स्टूडियो के अंदर जाने का मौका मिला था।
आयुष, दो साल के बाद फिल्म इंडस्ट्री फिर से रिवाइव हुई है, फिल्में दोबारा से रिलीज़ होना शुरू हो चुकी हैं। इसकी शुरुआत सूर्यवंशी से हुई, आपकी फिल्म भी इतना अच्छा कर रही है। आपने माइंड परसेप्शन पहले से थोड़ा बनाया था कि अगर फिल्म हिट होगी, या एक एक प्रिपरेशन थी आपके दिमाग में थोड़ी सी कि अगर फिल्म हिट हुई तो अब या फ्लॉप होगी या हिट होगी, थोड़ा सोचा आपने इसके बारे में? क्योंकि ऑलरेडी अब इतने टाइम टाइम के बाद फिल्म इंडस्ट्री खुली है, सिनेमा घर इतने टाइम के बाद खुले।
आ, जी वो तो कोई नहीं बता सकता कोई फिल्म हिट है कि नहीं है। अगर किसी के पास वो मैजिक मंत्रा होता है कि you know कि ये फिल्म हिट हो जाएगी, ब्लॉकबस्टर हो जाएगी, सारी फिल्म हिट हो जाती है। आई थिंक ये एक जब आप एक जो ओनली थिंग हमारे हाथ में होता है कि हम ट्राई करते हैं कि हम एक ऑनेस्ट एंटरटेनिंग फिल्म बनाएं uh, जो ऑडियंस को पसंद आए। कभी कभी uh, हम लोग uh, लोगों को पसंद आती है, कभी कभी नहीं पसंद आती है। आई थिंक ऑल्सो अभी uh, जो जिस तरीके से दो साल के बाद, जैसे आप कह रहे हैं दो साल के बाद थिएटर्स खुले हैं, आई थिंक अभी भी लोग अभी धीरे धीरे वापस आ रहे हैं। अभी भी uh, मैं नहीं कह सकता हूँ कि अब लोगों का जो पैटर्न है, जैसे पहले एक पैटर्न था मूवी मूवी का, वो दो साल में बदल गया है। बट हम दुआ करते हैं, उम्मीद करते हैं कि थिएटर्स जल्दी लोग वापस आना चालू करें, थिएटर्स और you know भरें जल्दी से जल्दी, because you know कहीं ना कहीं फिल्म इंडस्ट्री के लिए तो एक ओ टी टी था जहाँ पे फिल्म रिलीज़ कर पाए अपनी, बट थिएटर्स थिएटर्स का बिजनेस बहुत ख़राब है, स्पेशली इन सिंगल स्क्रीन्स। काफ़ी सिंगल स्क्रीन्स बंद हो गए हैं दो साल में। एंड आई थिंक ये सब you know entertainment industry के लिए बहुत बड़ा जोल्ट होगा if single screen shut down. तो कोशिश है कि जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग थिएटर जाएं और पिक्चरें देखें, सपोर्ट करें। इस टाइम थिएटर्स नीड ऑडियंस।
फिल्म की लीड एक्ट्रेस है महिमा मकवाना। महिमा ने टीवी से बॉलीवुड में एंटर किया है। महिमा के साथ काम करने का एक्सपीरियंस, क्योंकि महिमा से हमने जब पूछा था तो महिमा बता रही हैं कि बहुत आयुष बहुत अच्छे हैं, वो आपकी तारीफ़ों पे तारीफ़ें किए जा रही हैं। आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा महिमा के साथ काम करने का?
जी, आई थिंक महिमा बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड एक्टर है। uh, मुझे याद है जब वो पहली बार फिल्म के सेट में थी, बहुत डरी हुई थी। तो मैंने एक फिल्म की हुई है, तो मैंने उनको सोचा कि थोड़ा कंफर्ट देता हूँ कि आप टेंशन मत लीजिए, you know फिल्में होती हैं। तो उन्होंने मुझे अपना अपनी जर्नी बताई कि वो नौ साल की उम्र से एक्टिंग कर रही हैं, कैसे उन्होंने बालिका वधू से अपने आप करियर स्टार्ट किया और कैसे वो काम करती रहती हैं और कैसे उन्होंने इतने सारे खूबसूरत शोज़ में पार्ट लिया। और मुझे उस दिन उनका एक्सपीरियंस देख के मैं उनके मजाक मजाक में उनको बोला कि आप तो मेरी सीनियर हो यार, आप मुझे सिखाओ करना क्या है, you know I think वो बहुत टैलेंटेड है, uh, बहुत फोकस्ड है। uh, जब भी उसको एक सीन देते हैं आप, उसको सीन से पहले आप देखेंगे, वो सीन से पहले you know अपने आप को रिहर्स करती है, प्रैक्टिस करती है, बहुत हार्ड वर्किंग लड़की है। एंड आई थिंक उसने जो काम इस फिल्म में किया है, uh, उससे सब पूरी फिल्म सपोर्ट हुई, क्योंकि मंदा का रोल एक कोई ईजी रोल नहीं था और जिस तरीके से उन्होंने परफॉर्म किया, आई थिंक बहुत अच्छा किया।
आगे के लिए क्या प्लानिंग्स कर रखें, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बहुत जल्द आयुष कोई किसी नई फिल्म का अनाउंसमेंट कर दें और फैंस को सरप्राइज कर दें?
uh, जी, आई होप होपफुली मैं उम्मीद तो ये करता हूँ कि मैं जल्द से जल्द एक फिल्म अनाउंस कर दूँ।
फैंस के लिए क्या कहेंगे जाते जाते?
uh, मैं बस उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ। थैंक यू सो मच कि आपने Antim को, राहुलिया को इतना सारा प्यार दिया और उम्मीद करता हूँ हम वापस एक नई फिल्म जल्दी आपके पास लेके आऊँ और आपको और ज़्यादा एंटरटेन कर सकूँ। Thank you.
Thank you so much Ayush हमसे बातचीत करने के। Thank you so much, thank you.